कि जो ये हिंदू राष्ट्र हो जाएगा उसके बाद मत का अधिकार हम छीन लेंगे। मतलब जो संविधान अधिकार देता है सीधा सीधा संविधान पे हमला है। देश में ऐसा माहौल तो कभी भी नहीं था, लेकिन हाँ हमेशा प्रेशर आते थे, लेकिन ये नहीं कि लिंच होने का संभावना हो जाए, आपके मोबाइल पे या आपका कैमरे पे या आपके ऊपर ही हमला कर दिया जाए। पुलिस ने एक तरह से बीच में आके शायद बचा लिया, वरना ये लिंच करते, शायद मार मार डालते। क्योंकि दरअसल जंतर मंतर पे जो है प्रोटेस्ट के लिए तमाम लोग आते हैं, संस्थाएँ और लोग आते हैं। जन आवाज़ जो है, जो संविधान ने अधिकार दिया है, उसका एक तरह से कह सकते हैं उल्लंघन जो है वो हो रहा है। यहाँ पे सुरेश चव्हाणके का एक जो संसद चल रहा था और राम रहीम का चल रहा था और दूसरा जो तीसरा था वो था आपका बागेश्वर धाम का जो था। धर्म संसद करी गई, उसमें धर्म संसद के अंदर हुआ क्या, कौन लोग आए? सवाल ये था कि हिंदू राष्ट्र बनाने की बात की जा रही थी लगातार, हर एक व्यक्ति कर रहा था। सवाल मेरा था कि हिंदू राष्ट्र बनाने से फ़ायदा क्या होगा, हिंदुओं को फ़ायदा क्या होगा? शायद ये जो सवाल था उनको हज़म नहीं हो पाया क्योंकि उनके पास कोई जवाब नहीं था। आज देश के अंदर जो मुद्दे हैं, मेन स्ट्रीम मीडिया तो नहीं दिखाएगी वो, और शायद वो चाहते हैं कि जैसे मेन स्ट्रीम मीडिया गोदी मीडिया बन गई है या फिर मनुवादी मीडिया बन गई है, तो शायद जो यूट्यूब चैनल चला रहे हैं उनका भी अधिकार किसी तरह से छीन लिया जाए, उनका भी शोषण करा जाए, उनको दबाया जाए। और कैसे दबाया जाए? उन पे हमला करके, उनको बल प्रयोग, अपना बल पावर एक तरह से कह सकते हैं दिखा के। तो सवाल यही था, ये शख्स है जिसने आ, कैमरे पे हमला किया और तमाम ये बेसिकली जो इनका एक एजेंडा चलता है कनॉट प्लेस छः नंबर गेट पे, वहाँ पे तमाम जो है आईटी सेल के लोग मौजूद होते हैं और ख़ूब उसमें धर्म के ऊपर जो है कटाक्ष करे जाते हैं। तो ये माहौल इस समय हो चुका है। अगर पत्रकार निष्पक्ष होके सवाल पूछता है, कोई राइट लेफ्ट का सवाल नहीं, सिर्फ सवाल ये जो आपका मुद्दा है हिंदू राष्ट्र बनने से फ़ायदा क्या होगा, बस इस पे वो भड़क जाते हैं। और उसके बाद तमाम जो हैं कहते हैं कि मुसलमान को देश में नहीं रहने देंगे, मुसलमानों से आ, वोट का अधिकार छीनना है। तो इस तरह की बातें मैं, चलो अगर मुसलमान से अधिकार भी छीन लिया उससे क्या होगा, फ़ायदा क्या होगा हिंदुओं का, ये सवाल था।
मैं ये पूछना मैं ये
उसके बाद उन्होंने
मतलब हिंदू हिंदू हाँ चलिए।
पूछना चाहता हूँ आपसे कि क्या मैं क्या ये पूछना चाहता हूँ कि क्या मुसल इनके हिंदू राष्ट्र में मुसलमानों को दलितों को S C S T O B C को हिंदू राष्ट्र से बाहर किया जाएगा और जब हिंदू राष्ट्र हो जाएगा तो क्या उनको अत्याचार किया जाएगा?
जो ये लोग कह रहे हैं उनके मुताबिक तो यही उन्होंने कहा कि जो ये हिंदू राष्ट्र हो जाएगा उसके बाद मत का अधिकार हम छीन लेंगे। मतलब जो संविधान अधिकार देता है, सीधा सीधा संविधान पे हमला है।
जो संविधान अधिकार देता है मत देने का, तो वो ये कह रहे हैं ख़त्म कर देंगे अधिकार हिंदू राष्ट्र बनने के बाद। ये कहा।
आपने अपने कैरियर में जो है लंबे समय से आप पत्रकारिता कर रहे हैं, इस तरह का माहौल कभी देखा था देश में?
देश में ऐसा माहौल तो कभी भी नहीं था, लेकिन हाँ हमेशा प्रेशर आते थे, लेकिन ये नहीं कि लिंच होने का संभावना हो जाए, आपके मोबाइल पे या आपका कैमरे पे या आपके ऊपर ही हमला कर दिया जाए। और अफसोस की बात यह है, जो तंत्र है, जो प्रशासनिक तंत्र है, जिसका दायित्व है, जिसकी ड्यूटी है, वो पत्रकार पे ही प्रेशर एक तरह से बनाने का प्रयास करता है।
आप जैसे आप पत्रकार हैं तो आप पे इस तरह का लिंचिंग हुआ है तो क्या उम्मीद कर सकते हैं जो देश में अन्य गाँव एरिया में रहते हैं उनके साथ किस तरह का बर्ताव ये लोग करते होंगे?
होता ही है, मेन स्ट्रीम मीडिया उसको दिखाती नहीं है। कुछ जो ग्राउंड रिपोर्ट करते हैं लोग, जब ऑन कैमरा ये तमाम चीज़ें हो रही हैं प्रशासन के सामने, आ, दिल्ली पुलिस थी और तमाम जो आर्म्ड फोर्स था यहाँ पे वो भी था, उसके सामने इस तरह की आ, जो है चेष्टा लोग कर रहे हैं रिकॉर्डिंग के दौरान, क्योंकि उन्हें पता है कहीं ना कहीं से उन्हें संरक्षण प्राप्त है, हम कुछ भी कर देंगे, लेकिन बैकअप जो बैकअप है उनका वो रेडी है, तो उनका कुछ होने वाला नहीं है।
पुलिस क्या पुलिस आपके साथ थी? पुलिस आपका मदद कर रही थी? आप
पुलिस ने एक तरह से बीच में आके शायद बचा लिया, वरना ये लिंच करते, शायद मार मार डालते, क्योंकि देश के अंदर तमाम जो लिंचिंग है वो अमूमन घटनाएँ होती रहती हैं। और पुलिस ने यह है मुझे यहाँ से इस क्षेत्र से बाहर कर दिया, और लेकिन उन पे कुछ हुआ नहीं। और उल्टा कुछ पुलिसकर्मी जो थे वो ये कह रहे थे कि नहीं, ये प्रोवोकिंग सवाल था, आपको ये नहीं पूछना चाहिए था। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो अब समाज के अंदर देखने को मिल रही हैं।
आपके मोबाइल पे आपके कैमरे पे या आप पे कोई चोट?
नुकसान हुआ है, मेरा जो आ, सेल्फी स्टिक था वो नुकसान हुआ है, मोबाइल गिरा है, वो हल्का सा टेम्पर्ड हो गया है, तो ये नुकसान जो है वो एक पत्रकार को झेलना पड़ा है।
ये सिर्फ यूट्यूब वालों के लिए है या मुसलमानों पे है सर ये हमला?
ये हमला हर उस इंसान के ऊपर है जो सच की आवाज़ वो चाह रहा है कि उठाए या फिर समाज के अंदर जो हो रहा है वो दिखाए, हर उस शख्स पे ही हमला है। आपका नाम पूछा जाएगा, आपकी जाति पूछी जाएगी, मुझसे भी पूछा गया, मैंने नहीं बताया तो कह रहे हैं कि आईडी दिखाओ, तमाम चीज़ें। अगर आप मुसलमान नहीं हैं तो आप हिंदू हैं, लेकिन आप उनके साथ नहीं खड़े हैं तो आप भी देशद्रोही एक तरह से उनकी नज़रों में हैं। ये है,
आप पत्रकारिता करते हैं, आपने बहुत सारे लोगों से सवाल पूछा होगा और बहुत ही सहज पत्रकार का काम होता है सहज रूप से सवाल करना और जवाब देने वाला का काम होता है सहज रूप से जवाब देना। लेकिन आप जब अभी जिस माहौल में आप लोगों से बात कर रहे थे और जिस हिसाब से प्रतिक्रियाएं आ रही थी, उन लोगों का जवाब था, क्या महसूस कर रहे थे, किस तरीके की मानसिकता से वो लोग प्रहार कर रहे थे, क्या सहज था या आक्रामक था?
ये पूरा मुझे लगता है एक प्रोपगेंडा है, क्योंकि अगर नॉर्मल जनता से आप बात करो तो जो देश के अंदर मुद्दे हैं, महंगाई, बेरोज़गारी, इन सब चीज़ों पे इनको जवाब नहीं देना था। इनसे पूछा अगर बेरोज़गार है देश के अंदर, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, तो उसमें सबसे ज़्यादा अगर चपेट में है तो वो हिंदू ही है।
लेकिन जो ये लोग थे ये इस पे बात करने को तैयार नहीं है।
ये गुंडे किस्म के लोग थे या ये बन के आए थे या कुछ ऐसा था सर?
ये पेड एक तरह से कह सकते हैं, क्योंकि कोई भी एक आम इंसान जो अपनी ज़िंदगी में व्यस्त है वो इस तरह का जो आक्रामक रूप है वो अख्तियार नहीं करेगा। ये मैं भी भेजे हुए थे, क्योंकि जो सुरेश चौहान के हैं उनके ऊपर भी एफआईआर दर्ज है, उनके समर्थन में लोग उतर रहे हैं। राम रहीम के ऊपर तमाम बलात्कार के आरोप हैं, उनके समर्थन में लोग उतर रहे हैं। अभी बागेश्वर धाम के जो पंडे हैं, पंडित धीरेन्द्र शास्त्री, उनके समर्थन में लोग उतर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं जो ये एजेंडा और प्रोपेगेंडा चल रहा है ये कमज़ोर ना हो जाए, इसकी स्ट्रेंथ शायद बढ़ाने के लिए और दिखाने के लिए यहाँ पे तमाम लोग आ रहे हैं।
ये अंधविश्वास है गुंडागर्दी है ये?
देखिए, आस्था अपनी जगह होती है, गुंडागर्दी अपनी जगह होती है। कोई भी धर्म या कोई भी जो गुरु है धार्मिक, वो ये नहीं कहता है कि हमारे धर्म में ऐसा मारकाट होता है, लेकिन ये एक एजेंडे के साथ आ, मुझे लगता है आए थे, तो इसलिए ये आक्रामक थे। इनसे सवाल जो था वो पूछना एक पत्रकार को भारी पड़ रहा था, और सिर्फ मेरे साथ ही नहीं, तमाम जो पत्रकार हैं जिन्होंने लॉजिकल सवाल पूछा उन पर हमला हुआ है।
कई कैमरे भी तोड़े, कई कई पत्रकारों का भी नुकसान हुआ है, लड़ाई झगड़ा भी हुआ है।
नेशनल दस्तक के साथ भी बदतमीज़ी हुई है, मेरे साथ बदतमीज़ी हुई है, एक दो और रिपोर्टर्स थे जो निष्पक्ष होकर बात रखना चाहते हैं, उनके साथ बदतमीज़ी हुई है।
मेरे साथ भी हुई है।
आपके सवाल उस तरह थे कि आपके सवाल के उनके पास जवाब ही नहीं।
जवाबी नहीं थे वो, लॉजिकल क्या कहेंगे। मैंने सिर्फ उनसे पूछा फ़ायदा क्या है भाई, आप चलो अच्छी बात है आप हिंदू समाज के लिए आवाज़ उठा रहे हो, लेकिन हिंदुओं को पता तो चले कि उनका फ़ायदा क्या है हिंदू राष्ट्र बनने में। तो ये सवाल उनको अखर रहा था, क्योंकि शायद उनके पास कोई लॉजिक ही नहीं था बताने के लिए।
आपको उन लोगों के पक्ष में पूछना चाहिए था सवाल।
उनके पक्ष में क्यों पूछूंगा, वो तो अपना पक्ष रखने आए हैं, मैं वो दिखाने आया हूँ। मैंने पूछा इससे फ़ायदा क्या होने वाला है।
शायद उनके पक्ष में पूछते तो ऐसा नहीं होता।
नहीं, उनके उनके ही पक्ष में, अगर उनका पक्ष इतना अच्छा होता तो हिंदू भाइयों के लिए ही मैंने पूछा था, जो हिंदू में आस्था रखते हैं धर्म में, उन्हीं के लिए उनको फ़ायदा क्या होने वाला है इससे। उन्होंने कहा मुसलमान भाग जाएगा, तो उससे फ़ायदा क्या होगा। उन्होंने कहा कि मुसलमानों से मत का अधिकार छीन लेंगे, लेकिन उससे फ़ायदा क्या होगा हिंदुओं को, मेरे ये समझ में अभी तक नहीं आ पाया है।
मुसलमान भारतीय नहीं है क्या?
मैंने कहा कि एपीजे अब्दुल कलाम ने बहुत कुछ किया है देश के लिए, कह रहे ऐसे मुसलमान नहीं चाहिए, कुछ नहीं किया।
तो वो क्या कर पाएंगे फिर, वो क्या, वो कहाँ जाएंगे?
अब वो यही तो कह रहे हैं कि दूजे दर्जे का देश के अंदर मुसलमान जो है उसको दूजे दर्जे की जो है नागरिकता एक तरह से देने की बात कही जा रही है। ये ये कहें जब अधिकारी मत का छीन लिया जाएगा तो वो नागरिक क्या ही रह जाएगा।
लगातार आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं, रिपोर्टिंग में आप जो है काफ़ी सारी चीज़ें महसूस करूँ, क्या लगता है कि अब जो है पत्रकार भी जो है, क्योंकि कई सारे लोग जो है, जब ये नेशनल दस्तक वाला मामला था तो एक पत्रकार जो है वो काउंटर क्वेश्चन करने आ गया, तो क्या लगता है कि ये पत्रकार भी धर्मों में बट गए हैं, इन पे भी जो है मजहबी चश्मा लग गया है, अगर कोई सवाल पूछ ले मज़हब के ख़िलाफ़ तो जो है वो आक्रामक हो जाते हैं?
बिल्कुल, अधिकतर जो है जैसे मेन स्ट्रीम मीडिया पे तो जो पूरा कब्जा है वो सिस्टम का है ही, और जो अब अल्टरनेट मीडिया की अगर हम बात करें, जो यूट्यूबर्स हैं और तमाम जो सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, वो भी कहीं ना कहीं समर्थन है उन्हें, किसी ना किसी का पक्ष लेते हैं। जो निष्पक्ष होते हैं उन पे सिर्फ आरोप लगते हैं कि आप इस पक्ष से नहीं हैं, आप उस पक्ष से हैं। लेकिन सवाल पूछना आज के समाज के अंदर बहुत मुश्किल।